नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है काश और आप सभी देख रहे हैं इंडियन ब्लॉग यूटिब चाल दोस्तों आज मैं आप सभी से बात करने वालों कुछ दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी को एक अपडेट देना चाहूंगा कैस इंडियन होसिंग सर्विसेज डॉट कॉम जो की गैस मेरी ही होसिंग साइट है कैस वो गैस फानली रिलाउंच हो चुके गैस अगर आप बिल्कुल चीपस प्राइस पे बिल्कुल रीजनेबल प्रा करें जो मैं 30 डेस का बिल्कुल फ्री ट्राईल यहां पर आपको दे रहा हूं यानि की गैस बिल्कुल फ्री में बिल्कुल 30 दिनों के लिए जायस आप अपनी वेबसाइट को लाइप कर सकते वह भी बिल्कुल फ्री में है दोस्तों चली डा mayoría ऑले सबसे पहले टूल की या make sure guys SEO by Yoast plugin guys आप ही सबके लिए बिल्कुल free plugin है WordPress में आप यूज कर सकते हैं इस plugin के थूज आप ये देख पाएंगे कि आपकी site का जो भी आप article आप लिख रहे हैं उसके keywords आपने कितने include की हैं आपका जो site title है वो किस तरीके इसका है आपकी meta description किस तरीके की है WordPress का plugin है जिसका नाम है WPFastestCatch पहले के टाइम में WPFastestCatch काफी ज्यादा यूज होता था और दोस्तों मैं आपको बता दू यह सारे plugin बेसिकली आपकी website की speed को increase करते हैं अगर आपको अपनी website की speed को ज्यादा increase करना है तो WPFastestCatch एक ऐसा plugin है जो easy to install है one step है guys एक step में install हो जाता है और एक step में वो automatic सारी चीज़े आपको कर देता है but as compared to WPFastestCatch तो guys manually आपको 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 काफी सारी चीज़े करनी बढ़ती है तो दोस्तों अगर आप अपनी website की speed को increase करना जा रहे है और guys अगर आपकी website WordPress में है तो guys मैं highly recommend करूँ हूँ आप यूज करें WPFastestCatch plugin दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं तीसरे टूल की तो दोस्तों तीसरे टूल बेसिक्ली स्क्रीमा टूल है आपको आपको कुछ रिसर्च करते हैं तो guys काफी सारे आर्टिकल्स आपके सामने आ जाते है और guys उन में से कुछ आर्टिकल्स ऐसे रहते हैं जिनके आगे guys 5-star या 3-star की रेटिंग महाँ पर गिवन होती है दोस्तों यह सारी चीज़े आप स्क्रीमा टूल से आप कर सकते हैं और guys इस तरकी के काफी सारे टूल मार्केट में अविलेबल हैं आप चाहें आप कोई भी यूज कर सकते हैं दोस्तों बात कर लेते हैं 4th plugin की दोस्तों 4th plugin काफी जाथ important plugin है और guys इस plugin का नाम है broken link checker दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों ब्रोकर link checker टूल से basically होता क्या है देखें दोस्तों आपने एक अच्छा सा आर्टिकल लिखा हूँ है और उस आर्टिकल में guys आपने किसी थर्ड website का link आपने डाला हूँ है but guys future में क्या होता है उस website पे हिट लग जाता है वह गूगल टेकडाउन कर देता है या फिर वह website बंद हो जाती है तो आपका link तो आपकी site में डला हूँ है उस site का तो उससे होगा क्या वह आपकी website पे नेगेटिव एफेक्ट करता है तो तो make sure broker link checker tool आप यूज कर सकते है इ जिन पे आपका 404 error आ रहा है यान कि guys वह link open ही नहीं हो रहे है तो guys उन links को आप replace कर सकते हैं तो guys आपको idea मिल जाएगा कि कौन-कौन से links आपकी website पे काम कर रहे हैं और कौन-कौन से links आपकी website के walk नहीं कर रहे हैं guys वह भी guys आप बिल्कुल free में आप चेक कर सकते हैं broken link checker tool से या फिर guys WordPress के किसी भी plugin से ओके दोस्तों बात कर लेते हैं अगले टूल की अनके फिफ टूल की तो दोस्तों फिफ टूल basically site path के उपर है तो काफी सारे blogger यह problem face करते हैं कि उन्होंने website भी बना लिये बड़ गाई 7 days के बाद भी उनकी website Google में ना ही बिंग में रांग होती तो guys गूगल और बिंग आपकी website को रीड तो कर पाएं आपसे अपनी website को live कर दिये वह आपको पता है बड़ गूगल और बिंग को कैसे पता चलेगा तो guys make sure आप site map को submit करना ना भूले और guys आपको जो यूज करना है वो यूज करना है Google webmaster tool plus दोस्तों बिंग webmaster tool okay दोस्तों चलि है दोस्तों site का नाम में आपको बदायता हूं keyword tool.io guys इस site पर आप जा सकते हैं बिल्कुल free में guys आपको keyword काफी अच्छे वहाँ पर मिल जाएंगे plus दोस्तों आप इसी के साथ-साथ guys Google का भी keyword planner आप यूज कर सकते हैं बिल्कुल free to use है guys अगर आपको keywords को find out करना आता है तो guys आप असानी से keywords आप find out कर सकते हैं plus दोस्तों अगर आपके पास अच्छे खासे keywords है यान कि उन पर competition काफी कम है और guys उन पर high level का volume है यान कि high level का traffic है तो guys obvious ही बात है उन keywords के through guys आप अपनी website पे अच्छा खासा profit आप निकाल सकते हैं और दोस्तों बात कर लेते हैं next tool के बारे में तो इस tool के बारे में almost सब लोग जानते हैं और guys इस tool का नाम है Google Trends यान कि guys Google Trends में आप जाके guys आप जो भी चीजे ट्रेंडिंग में चल रहे हैं उनकी आप help ले सकते हैं plus दोस्तों आपको ये पता चलेगा कि actually में guys किस किस country में क्या-क्या चीजे चल रहे हैं ताकि दोस्तों आपको पता तो चले कि trending में क्या-क्या चीजे चल रहे हैं okay दोस्तों बात कर लेते हैं next plugin की guys जो की basically extension extension है guys अगर ब्राउजर यूज़ करते हैं चाहिए वो mozilla हो चाहिए वो opera हो चाहिए वो chrome हो guys basically आपको यूज़ करना है SEO extension दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि SEO toolbar extension क्या करते है suppose guys आप Google पर कुछ भी research करते हैं तो guys काफी सारे results आपके पास आते हैं दोस्तों वहाँ पर आपको यह पता चल जाएगा कि कौन सी website किस page पर rank है दोस्तों SEO toolbar extension काफी ज़ला easily हो जाते है और guys आपको काफी अच्छा idea मिलता है कि कौन-कौन से keywords पर आपको काम करना चाहिए दोस्तों SEO keyword extension इसले भी ज़रूरी guys आपको भी नहीं पता कि आपको कम कोई efficient keyword मिल जाए स्मार्ट ग्रेट कल्कुलेटर अगर आप इस keyword को research करेंगे तो जो ट्राफिक है और आपको बताना चाहूंगा इस keyword पे सिर्फ यूएस यूके का ट्राफिक है कोई इंडिया पाकिस्तान का ट्राफिक नहीं है यान कि इस keyword पे सिर्फ हाई CPC ट्राफिक है तो make sure guys आप SEO extension अपने टूल बार में अपने ब्राउजर में यूज करना ना बुलें ओके दोस्तों बात कर लेते हैं next tool के बार में और इस tool के बार में काफी लोग जानते हैं जिसका नाम है guys Google Analytics गैस अगर आप अपनी website पे काम करें guys make sure Google Analytics account आप connect करके रखें ताकि guys आपको बता तो चलेगी आपकी website पे कितने यूजर पढ़े आ रहे हैं guys कौन से user आपके कौन से article को आपको रीड करें तो कोई error आ रहा है कि क्या चीज़े हो रही है guys आपके अपनी website पे guys आपको टूरा एक्ली से graph तो मिलेगा आपको आइडिया मिल जाएगा कि कौन से article पे आपको काम करना है जिस article पे आपको ज्यादा ट्राफिक आ रहा है उस article पे आप ज्यादा जयान देंगे उसको आप ज्यादा अपडेट करेंगे तो make sure Google Analytics टूल भी आप जरूर यूज करके देखें दोस्तों मेरे कुछ फ्री टूल से जिनने में यूज करता हूँ अपनी वेबसाइट की रांकिंग को बेटर करने में अपनी वेबसाइट की स्पीड को इंक्रीज करने में प्लस दोस्तों कीवर्स को फाइंड आउट करने में इसके लाब भी काफी सारे फ्री टूल मार्कि बताना ना बूले और दोस्तों अगर आप चाहते हैं आप इसी तरह की काफी सारी ब्लॉगिंग अफ्लेट मार्केटिंग और काफी सारी कमाल की वीडियो से अप्डेट रहें तो गैस अब काफी आप इंडियंग व्लोगर की योडिव छाग को अब बुले और ठिक्स वाचिंग धक्स्ट्राइब कराएं अफ्लेटेक से बूलेटिव और य।